जी आप बताईए आप इस टेम कैसे हो अच्छा खांसी बढ़ जाती है अब देखिए मैं आपकी खांसी खतम करने की दवाई बता रहा हूँ आपको सुबह के टेम खाली पेट गुन-गुने पानी सुब गुला भी बिटकरी लेनी है जो हमारे फेपड़ों पर इन फक्सन है उस सारा खतम हो जाएगा सांस लेने में दिक्कत नहीं होगी यह तुम्हें करना है आठ में दिन और नो में दिन जिसे आज ले ली फिर नो में दिन बाद लेनी है फिर मुश्चू फोन करना है ठीक है तो खांसी बी खर खर भर बंद हो जाएगी सांस घुटना बंद हो जा आचा तो एक बार चल के देख लो बही यह रास्ता देओ यह रास्ता छोड़ो पीचे बीच में कौन लेटर है इतने क्यों खड़े होगे हो यह कुछ सड़क होगे कर दो थोड़े थोड़े रस्ता दे दो आप कहां से आई है जी शाम नगर यह हापड के पास आचा अचा अचा कहां दर्द है आपके पूरे सरीर में दर्द है और एक दर्द तुमारे हैं से और नीचे को चलता है जी ऐसे चौकर इसको कहते हैं डिस्सिलिफ हो गई क्योंकि पिंडिली पे आके यह दर्द रुक जाता है और ऐसे लगता है जिसमें पिंडिली फटी ख़ड़ा भी नहीं हो जा रहा है तो यह डिस्सिलिफ हो चुकी है डिस्सिलिफ होने जो नस दभी हुई है आपकी यह वीमारी है दो सनिवार मेरे पास आना होगा और फिर म ऐसा था एक बार श्याम नगर की एक बीवी आ गई बुझरुक थी ओ लड़की को लेके आए अब मैंने कहा ममें अरे बुडिया तो कैसे आई है बोली बाबा मैं अपोतिक लेका हैं उसका समय नहीं आता था मैंने कहा तो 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 तीसरे दिन खतम हो जाएगी बुडिया वि कोई बात है चोटी सी ही भारी सी और वो खतम हो गई तो उसका लड़का मेरे पास आया बोलो बाबा तुम्हें कैसे पता मेरी मां खतम होएगी मैंने कहां कान मिंटा लगा हूँ आज के बाद बताओं भी नहीं ठीक है क्योंकि वह आई तो पोती को लेके और हस्पुष्ट कोई दिक्कत ना ही उन्हें मैंने उन्हें देखती कहा मैंने कि मां तु कैसे आ गई तू आई जब जब तेरे बारंट जारी हो चुके है वह तो बोली है मैं ता ठीक हूँ मैंने कि अम्मा बता रहा हूं मैं तुम्हें आज सु तीसरे दिन गड़ बढ़गा हो नहीं है ओ तीसरे दिन ही बैठी बैठी खत्म होगे होगे साथ-ाठ साल होगे साथ-ाठ साल पहली बात है और भाट है है यह अन्जू की सास है फिर तोपता कर दूँगा इसा है देखिए इनकी जो है ना इनकी यह बहुत पहले गिर चुकी है यह साइड को गिरी है और गिरने से इनकी नस में जटका आ गया है इनका दर्द नीचे को चलता है पिंडली तकाता है ठीक है और ऐसे रहती है जह तर्रारी हो टांग ठीक है आराम मैं दे दूँगा देखो दो सनी बार मेरे पास आना होगा आप इंगे को मूँ कर लो और जब मैं कहूं जब देखो इस जैवाबा की जैमादा करतो यह पती बंदेतों पर चलो जा पती बंदेतों चलो जाओ जी गलो अरे खोली वाले बाबाजी मैंने लिया चाहारा तेरा रहे जो गेरे पहभी रही तन सारे दुख का बेरा रहे मैं तेरी सरा मैं आया कोली मैं ठेम बिता हु मैं मैं तेरी चरण में आया में आया बैठो दो बार जल्दी टंट बैठाक मार दो बैठो एक बार खड़ी हो जल्दी कैसे हलका सावा एक बार बैठी हो तुम ता दो बार कहिए मैंने दो टंट बैठाक मार दो नस खोल दूंगो तुमारी ज्यादा उठाओ के ता बैठाओ के पादली कर जाएगा अचा आप कितना आराम है सही बताओ आराम है पहुँचो हाँ चल्वे जल्दी लुट जाओ भाण जाओ जाओ भीया रुट जाओ अरी उरे कवा जल्दी अर तु भी है क्वा जाई सी हो रही है खड़ी हो जल्दी अर अब गलंबर है दोने इने मों करो मेरी बहुआन जीगोर को हाँ आप मैं जो बूजू बताना भीया आप भी जैबाबा की जैमाता कर लें आपके गठिया बाए है ये जोड जोडों में दर्द है आपके एठन है तो उसे मैं करने जा रहा हूँ ठीक है हाँ चलो भीया बोलो गोली सच्चे दर्वारी की है हो तेरे दर पे खड़े भिकारी सुन बाबा खोली वाले चलो भीया बोलो जारे तेरे दर पे खड़े बिकारी सुन बाबा खोली वाले तर पे है कर बेबारी तेरे बाबा खोली वाले अरे कैसे आज जोड़े खड़ी है अब तो आराम होने लगा बैठ उटके देख अब कितना है पाहों में दर्द हैं मुझे पता है ना आंग भी चल दी अब देख अपनी बाजू है अब ठीक है और तो किसी और को देदा है बैठ वहां यूगी ख़तम हो जाएगी पहली बार अच्छा तो अब चेक अब करा कर ये मेरे पाद है पहूंज लिए दोर दोली खाली ओज़तियां के रख़वाद है ये जी आप बताईए आप कहें जीयो आप कितना है पेट में दर्द को आरहम हे और अचे पेर में अपके दाए दर्द तो कम हैं दर्द कम हैं और चल्ने में चलने तो आजसे है पहले मैं दर्द को लाली किसके साथ है इसकी नस्त अभी हुई है तो इसकी नस्त अभी हुई है इसको लाएं इंजेक्शन वगेरा कुछ लग गया है डाक्टर ने लगा दिया जब सीसको दिक्कत हुई है आँख मीच ले नुकर पती बंदितों पर चला जा नुकर दे चलो बोल भी हो महान तुही भगवान तुही तुही अजर अमर अगनाची है महान तुही अजर अगना महान तुही भगवान तुही भगवान तुही अब देख चलके है और तुह भी लिगड़े लाल सॉल वाली उले को जल्दिया आराम है पहुंच वाँ चलो भईया दो दो जोर देतना नस खोल दूँ इसकी हाँ दो दो जोरा ना इसको